हाई फ्रेंट्स वेलकम टुदा डेस्क देवा इंग्लिश स्पगन क्लास फ्रेंट्स आज हम बाते करेंगे कॉंग्राचुलेशन मतलब बधाई गुड़ विशेश मिस शूब कामनाय और थैंक्स मतलब धन्यवाद हम अलग अलग असारों पर अलग अलग तरह से हम बधाईय शूब कामनाय और धन्यवाद कहते हैं वोग फ्रेंट्स सो किस तरक के असर पर किस तरक की बधाईया हम देते हैं वही आज हम इंग्लिश में सिखेंगे सो लेट से स्टार्ट कलास फड़े अगर हम किसी को बधाई देते हैं जैसे किसी की नई नई शादी हुई है और शिष माई ब्लेजिंग टू निवली मेरेट कपल्स आपका दामपत्य जिवन सुखी और समरिद्शाली हो विश्यू अ हैपी एंड प्रोस्परस वेड़ेड लाइफ आप पर इश्वर की असीम किरपा बनी रहे में हिवन्स चॉइसेस्ट ब्लेजिंग बी शॉर्ट अन य अगर कोई यातरा पर जा रहा हो और उसको शुख कामनाय देना हो तो कहते हैं आपकी यातरा आनन से भरा हो विश्यू अ प्लिजेंट जर्नी आपको आपकी कार्य में सफलता मिले आपको एक्जाम में सफलता मिले अगर किसी के जनम दिन हो और उनके जनम दिन पर बधाई देना हो तो उनको हम कहते हैं आपके जनम दिन पर बधाई हो हुटिएस्ट फलसी टेशन्स on your birthday यह दिन बार बार आए और आप गौरों के शिखर पर पहुचे many happy returns of the day may you reach the peak of the glory परिक्षा में सफलता पर बधाई हो वांट कंग्राचुलेशन on your success in exam बेटे के जनम दिन पर हार्दिक बधाई हर्टिएस्ट कंग्राचुलेशन on newly arrival दिवाली की आउसर पर शुब कामना है हर्टी दिवाली greeting क्रिश्मस की बधाई हो A Merry Christmas to you आपकी इस सम्मान पर हार्दिक बधाई हर्टी कंग्राचुलेशन on the distinction and comfort on you आप दिन दूनी उनत्वी करे और जीवन के महानतम लक्ष को प्राप्त करे May you rise from strength to strength and achieve the novelist ends of human life संदेश भेजने के लिए धन्यवाद अब हम किसी को कुछ करने के लिए या किसी भी तरह के मदद करने के लिए किसी भी रूप से मदद करने के लिए हम उसको धन्यवाद कहते हैं तो कैसे कहते हैं संदेश भेजने के लिए धन्यवाद Many thanks for sending the message Badhai Sandesh के लिए धन्यवाद Many many thanks for your message of congratulations Chai Par Bulaने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद Many thanks for inviting me to tea अपना pen देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया Many thanks for giving me your pen मेरी मदद करने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया Many many thanks for helping me तो friends, बधाई देना हो, शुब काम बनाएं देना हो या किसी को thanks कहना हो तो इतने सारे तरीके हैं मलागलाग और सोरो पर अलाग तरीके से बधाई देते हैं शुब कामनाएं देते हैं और thanks बोलते हैं तो आपने अभी समझ लिया होगा और आपको अच्छा लगा होगा आज का class तो friends, अगर आज का class अच्छा लगा हो तो like कर दिया किजिए और bell icon को click करके on notification on कर दिजिए ताकि हमारे हर वीडियो का notification आपको मिलता रहे और आप English सिखते रहे तो अब तक हमारा वीडियो देखने के लिए thanks thanks a lot and धन्यवाद अगर आप शुरू से English सिखना चाते हैं तो आप हमारे चानल पर जाएए हमारे चानल पर जाने के बाद चानल के playlist में जाएए उपर आपको playlist लिखाने जर आएगा उस पर आप click किजिए playlist पर click करने के बाद सारे playlist खुल जाएंगे और सबसे जो उपर वाला playlist है English Practice Classes आप उस पर click किजिए उस पर click करने के बाद आपके सारे वीडियो जाएंगे और इन सारे वीडियो को आप उपर से शुरू करना देखना और एकके करके देखना